हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? मेरा नाम Lucky Khandelwal है। आज मैं आप सभी लोगों के साथ EXPECTED CUTOFF discuss करूंगा SSC CGL 2019 TIER 2 और TIER 3 के लिए, और इसी के साथ मैं Safe SCORE भी डिस्कस करूंगा जो आपको एक पोस्ट सिक्योर करा सकती है, चाहे वो T N C B D T हो या सी बी आई सी हो। Cutoff discuss करने से पहले हम डबल ओ की वैकेंसीज़ देख लेते हैं, जो कि 2018 में डबल ओ की वैकेंसीज़ थी अराउंड, अराउंड 300 वैकेंसीज़ थी डबल ओ की, जो कि 2019 में 500 हो चुकी हैं। वैकेंसीज़ बढ़ी हैं तो इसका Cutoff पे ज़रूर थोड़ा इम्पैक्ट पड़ेगा, लेकिन जो 18 तारीख का मैथ्स का पेपर हुआ है उससे normalised score थोड़ा सा इंक्रीज़ हो गया है। तो आइए देखते हैं इससे क्या फ़र्क पड़ेगा। 2018 में जो डबल ओ का Cutoff गया था TIER 2 के बाद, वो था 572 नंबर, ओबीसी का 510, एस टी एस सी पाँच चार सौ साठ और 463 नंबर। इसमें देखने की बात यह है कि इसमें E W S, E W S category नहीं है, जो कि इस साल SSC CGL में इंट्रोड्यूस हुई है, तो उस कारण से भी थोड़ा सा Cutoff पर इम्पैक्ट पड़ेगा। Cutoff जो कि मैं अज्यूम कर रहा हूँ डबल ओ की पोस्ट के लिए वो है अनरिजर्व्ड 585 से 590 नंबर। ये normalised score है। ओबीसी और ईडब्ल्यूएस को हम ऑलमोस्ट सेम ही मान के चलेंगे क्योंकि Cutoff आसपास ही रहेगा, 525 से 530 नंबर का। एससी के लिए 575 से 580 नंबर और एसटी के लिए अराउंड 465 से 470 नंबर। ये तो हुआ normalised score. आइए अब देखते हैं कि raw score का कैसा क्या रहेगा। Raw score अगर आप 15 तारीख में 530 से 540 नंबर लेके आ रहे हैं अनरिजर्व कैटेगरी में, तो आप डबल ए के लिए एलिजिबल रहेंगे। डिपेंड करता है कि आप TIER 3 में कितना स्कोर लेके आएंगे। 16 नवंबर के शिफ्ट में अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी से 535 से 545 नंबर लेके आ रहे हैं तो आप अपने आप को सेफ समझिए। यही 18 तारीख में नॉर्म raw score आपका 570 से 575 तक चला जाएगा। <clears throat> OBC और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में 470 से 475 15 तारीख में, 16 तारीख में 475 से 480 और 18 तारीख में 510 से 515 नंबर। सेम आप एससी कैटेगरी के लिए देख सकते हैं, 15 तारीख में 420 से 425, 425 से 430 16 तारीख में और 465 से 470।
अब हम देखते हैं जनरल जो पोस्ट होती हैं, मतलब डबल ए ओ और S J S O, double A और जे एस ओ की पोस्ट को छोड़कर जो बाकी की पोस्टें होती हैं उनके लिए, जिसमें 2018 में अराउंड ग्यारह हज़ार दो सौ इकहत्तर पोस्टें थीं, वहीं 2019 में जो घट के दो आठ हज़ार पाँच सौ बयासी पोस्टें हो चुकी हैं। तो इससे डेफिनेटली Cutoff थोड़ा सा इंक्रीज़ होगा। SSC CGL TIER 2 2018 का Cutoff जो कि था 433 नंबर यूआर कैटेगरी के लिए, ओबीसी के लिए 400 नंबर, एसटी के लिए 327 एवं एससी के लिए पाँच तीन सौ चौवन नंबर। जो इस बार हम मान के चल रहे हैं कि क्या Cutoff रहेगा normalised score, वो अनरिजर्व के लिए आप 450 से 455 नंबर मानिए। इसमें आप प्लस फाइव का इंक्रीमेंट भी देख सकते हैं, माइनस फाइव तो मुश्किल ही रहेगा, प्लस फाइव तक आप मान के चलिए। ओबीसी और ईडब्ल्यूएस में 420 से 425 नंबर, एससी 370 से 375 नंबर और एसटी के लिए 340 से 345 नंबर। ये normalised score है। अब अगर हम इसी में raw score देखें तो अगर आप तेरह तारीख पंद्रह तारीख में अनरिजर्व कैटेगरी में 390 से 395 नंबर ला रहे हैं तो आप मान के चलिए कि आप TIER 2 को क्लियर कर लेंगे। यही 16 तारीख में अगर आप 400 से 405 नंबर लेके आ रहे हैं और 18 तारीख में 440 से 445 नंबर, तो मान के चलिए कि आप TIER 2 की लिस्ट को क्लियर कर लेंगे। <clears throat> OBC में यही 15 तारीख में अगर आप 370 से 375 नंबर लेके आ रहे हैं, 16 तारीख में 375 से 380 और 18 तारीख में 410 से 415। सेम आप एससी कैटेगरी और एसटी कैटेगरी के लिए भी अपना अपना स्कोर देख सकते हैं। अब अगर हम देखें कि TIER 3 में डबल ए की पोस्ट के लिए 2018 में क्या Cutoff गया था, तो वो यूआर कैटेगरी के लिए अराउंड 686 नंबर था, ओबीसी के लिए 656, एसटी के लिए 586 एंड एससी के लिए 602। इससे हम देखेंगे कि इसका इस साल मतलब 2019 में Cutoff पर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। अगर हम डबल ए ओ का Cutoff माने TIER 3 के लिए तो वो अनरिजर्व का आप 710 से 715 मान के चलिए। हाँ, थोड़ा ज़्यादा है क्योंकि जो normalised score होगा इस बार मैथ्स के कारण वो थोड़ा सा इंक्रीज स्कोर आएगा। ओबीसी और ईडब्ल्यूएस में आप 480 से 485 नंबर मानिए, एससी में 620 से 625 और एसटी के लिए 595 से 600 नंबर।
यही अगर आप TIER 3 मतलब सीपीटी की बात करें, क्योंकि डीएसटी तो कुछ काम का नहीं रहता है। अगर आपका डीएसटी में नाम है तो मानिए कि आपको पोस्ट मिलना बहुत मुश्किल है, मतलब लगभग लगभग नामुमकिन ही है। तो आप कोशिश करें कि आपका नाम सीपीटी वाली लिस्ट में ही रहे। सीपीटी का यूआर से जो Cutoff था वो था अराउंड 539, ओबीसी 520 number, ST 439 marks, SC 467। अब SSC CGL 2019 में normalised score जो कि आप मान सकते हैं जो आपको TIER 3 क्लियर करवा देगा, वो अनरिजर्व का अराउंड 555 से 560 नंबर मानिए, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस का 535 से 540 नंबर मानिए, इसमें प्लस माइनस फाइव देख सकते हैं आप ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की कैटेगरी में। एससी अराउंड 480 से 485 नंबर और एसटी का 465 से 470 नंबर। अब आती है मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़, safe score to secure a post after tier 3। Assume करेंगे हम कि TIER 3 में आप सभी लोगों के 55 नंबर और उसके ऊपर ही आएंगे, क्योंकि TIER 3 थोड़ा अनप्रेडिक्टेबल हो गया था, ऐसे का टॉपिक भी थोड़ा मतलब अनप्रेडिक्टेबल था और उसके साथ प्रेसी था, तो प्रेसी में मार्किंग कैसी क्या होती है हम उसका आइडिया नहीं लगा सकते। तो आइए हम देखते हैं Safe score क्या रहेगा। Safe score अगर आप TIER 3 में 55 नंबर लेके आते हैं और अनरिजर्व से आप 560 से 565 के बीच में हैं, तो आप सेफ़ मानिए कि आपको कुछ ना कुछ पोस्ट तो मिल ही जाएगी। ओबीसी और ईडब्ल्यूएस में अगर आपके 545 से 550 नंबर हैं तो आप सेफ़ मानिए। एससी के लिए 490 से 495 और एसटी के लिए 475 से 480 नंबर। यहीं अगर हम देखें तो 15, 16 और 18 तारीख में TIER 2 के बाद raw score आपका क्या होना चाहिए कि आप अपने आप को सेफ़ कैटेगरी में कंसिडर करें। तो आप मानिए कि अगर 15 तारीख में अनरिजर्व कैटेगरी में आपके 450 से 455 नंबर हैं तो आप अपने आप को सेफ समझिए। यहीं 16 तारीख में 455 से 460 नंबर, 18 तारीख में 480 से 485 नंबर। <clears throat> OBC और ईडब्ल्यूएस में अगर आपके 415 से 420 नंबर हैं तो आप अपने आप को सेफ कैटेगरी में समझिए। 16 तारीख में 420 से 425 और 18 तारीख में 465 से 470 नंबर। एससी कैटेगरी 15 तारीख में अगर आपके 375 से 380 नंबर हैं तो आप सेफ हो सकते हैं। 380 से 385 16 तारीख में आप सेफ हो सकते हैं और 18 तारीख में अगर आप 420 से 425 नंबर लेके आ रहे हैं एससी कैटेगरी से तो आपको पोस्ट मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा रहेगी।
एसटी कैटेगरी में पंद्रह तारीख में अगर आपके तीन सौ तीस से तीन सौ पैंतीस नंबर हैं, सोलह तारीख में चार तीन सौ चालीस से तीन सौ पैंतालीस नंबर हैं और अठारह तारीख में तीन सौ सत्तर से तीन सौ पचहत्तर नंबर हैं, तो काफ़ी उम्मीद रहेगी कि आपको कुछ ना कुछ पोस्ट मिल सकती है। ये मेरा ANALYSIS था। इसमें अगर आपको कुछ चेंजेस लगते हैं, कुछ सजेशंस हैं आपके, तो कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं। और अगर आप कोई ANALYSIS अच्छा हो तो please like and share this video and do subscribe to my channel. Thank you very much.